हाई गाइस आज हम करेंगे इंपॉर्टन टोपिक जनेटिग ट्रिक जनेटिक ट्रिफ्ट घनेटिग ट्रिफ्ट जै है हार वेन वांब के कि अगर अगर आपने वीडियो नहीं देखे तो सबसे पहले आपको वीडियो देखने चाहिए क्योंकि इसमें आपको क्लियर हो है चेंज इन एलेल फ्रिक्वेंसी इस सो डिफ्रेंट इन न्यू सैंपल ऑफ प्पुलेशन डैट भी कर भी एक सामपर से समझते हैं वैसे तो जैसे कि अगर आपको वीडियो देखनी है तो आप देखिए जरूर हाड़े वैंबग वारी क्यूंकि इसमें आपको साथ अगर इसमें से कोई इंडिवीज्व जो है इस अगर निकलके अपनी खुद की अलग से दुनिया बना लें मतलब अपने खुद की ही एक अलग से पॉपलेशन बना लें वातब यही इनसान चला गया किसी और एरिया में और उसने रिप्रडाक्शन के थे थिरू अपनी इसमें मैंने समझाया था कि अगर कोई पॉपलेशन चला जाए और किसी दुसरी पॉपलेशन में शिफ्ट हो जाए तो वह कहलाता है जीन फ्लो या फिजनेटिक फ्लो लेकिन अगर कोई एक वही इंडिवीज्व अपनी खुद की एक अलग जगा बना लें अपने खुद क यहांपर चुका है ठीक है और आपको यहांपर इसकी देफिनेशन समझ में आ जाए की की चेंजीन फिкамиंशी दिफ्रेंट है new sample of population that they become a new species मतलब allele frequency में कुछ इस तरह से change आया कि जो हमारी पहली वाली populations थी उससे बिल्कुल नई तरह की new species बन चुकी है बिल्कुल नई species जो है बन चुकी है ठीक है वही इसका मतलब ध्यान से समझना की change in allele frequency allele frequency में कुछ इस तरह से change आया so different in new sample of population जो जो हमारी नई population आई है उसमें कुछ इस तरह से उसमें allele frequency में change आया कि वह एक नई species बन चुकी है क्यों बनी नई species क्योंकि यहां से तो कापे सारी अलग अलग तरह की species थी सारी कठी रह रह रही थी तो mix सा था लेकिन यहां से जब एक इंडिविजल गया और उसने अपनी एक अलग से बना ली अपनी से अलगी जगा बना ली तो वहां पे एक ही तरह की species बनगी बिल्कुर नए सेंप्ल बन के आता है क्योंकि evolution हो चुका है है ना तो बिल्कुर नई species बन के आएगी तो वही कि अले frequency में इस तरह से चेंज आया कि जो नई population बनी उसमें बिल्कुर नही तरह की species पाई गई वही कहला थी हमारी genetic drift अब मेरे सब्सक्राइब की है कि जो ओरीजनल ट्रिफ्टिट population बिकम्स फॉंडर अब यहां पर हमारी नई नही तरह की species है इसमें क्याती इसमें सारी पुरानी तरह की species थी क्योंकि कोई evolution यहां से नहीं हो रहा था लेकिन यहां पर complete evolution हो चुका है एन्वार्मेंट में इसका प्रभाव थोड़ा कम हो चुका है बजाएकि इसे विष्के अंदर तो नहीं-उने species है न वहीं प्रानी वाली इसपीसिज है तो इसका जो effect है थोड़ा फेड हो चुका है मतलब यह थोडी J hard हो चुकी है ठीक है कि हो चुकी है ऐसे हम बोलते हैं फॉंडर इफक्ट है और इसे ह 흁 बोलता है there यह यह लिखा है यहां पर जो और जीनल वाली पोप्लिशन है अर फॉंडर और हो है और इसी फेक्टम क्या बोलते हैं फांडर एफेक्ट आया तिंख वापको समझ में की इंख समझ में आ एक एक्समें समझते हैं यहां पर यहां पर एक रख्वम्पल दिया होगा उसके अंतर बोटल नेक इफेक्ट का कफी ऊच्छे कुछ इसतरा से बांच लोट्राइं माला है यहां पर पॉपुलिशन रहरी है rumह आप पोपीशन रहरे ही है इस पॉप्लिशन प्रूनिया चैनल रहरी इसको सब इस और सबॉप को जो होती है कि nature की वज़े से भी वहामें उस एरिया से बाहर निकलना पड़ता है example मालनी हमारी बोटल ने कि एफेक्ट हमने ली इस मालनी बोटल जैसे एरिया लगा लो ठीक है नाम तबी रखा जाता है इसका एक बोटल जैसे आप एरिया लगा लो कि मालनी ऐसा एरिया है जहां कुछ इस तरह से लोग रह रहे हैं ठीक है? इस एरिया में लोग रह रहे हैं जो कि पिलकुल बोटल जैसे दिखती है तो यहाँ पर जहाँ बाई चांस नेजर की वज़े से यहाँ पर कुछ ब्रास्टिक कैते हैं ने कुछ आपदाय बगरा आजाती है कुछ drastic change आ जाता है यहां पर drastic change लगा लो कोई भी बाढ़ आगे भुकम पा गया पर कुछ और सुनामे वगरे कुछ ऐसे चीज़ से हो जाती है आगे मोश्टी केसे क्या रहेंगे कि यहां पर यहां पर प्रमाणु बंफोर देते हैं इस तरह के कोई अधार में तो ज्यादा जो अफेक्ट होगा वह यह वाला ही ओगा टिक है लेकिन जो यह वाले एरिया होंगे जो पॉप्लेशन होगी लोग होंगे वह सिर्वाइव कर डहेंगे क्यों से रवाइभ करेंगे क्योंकि यह इस तरहां से और कि पड़ए कर जाएंगीं। और यह सबस्वाई तो यह से निकल जाएगी अगी सारी सारी की सारी कहीं और जाएगी और एक अपनी ही अलक से पॉप्लेशन बनाएगी तो बनाएगी to call new अगर उस जगह से नीकल गई और नहीं पुपलेशन बनाएंगे तो अगर उस जगह से नीकल गई तो मतलब वहां पे एवलुशन हो चुका है ठीक है वहां पे एवलुशन हो गया उनके अंदर और यही होता है जेनेटिक ड्रीफ्ट तो मैंने पहले पहले काता कि जरूरी नहीं है कि कोई एक इंडिविजर अपने मर्जे से जाए नेचर की वज़े से भी इन इंडिविजर्स को जाना पड़ सकता है और वही एक्साम्पल है बोटर नेक इफेक्ट का ठीक है तो आई तिंग आईस अब आपको समझ में आग रोगा कि कि अपनेटिक जिफ्ट